कानपूर में ट्रैक्टर ट्रॉली पलटने से 26 लोगों की मौत होई थी इस हाथ से के मुख्यारों पी राजु को गिरफतार कर लिया गया है आरोपी राजु बोला कि चंद्रिका मया गय वहां मुंडन हुआ प्रसाद के रूप में दारू पात्री थी प्रसाद के रूप में पी भी लिया था वहां से चले और फिर एक क्वाजर और ले लिया उसके बाद नशे के जोंक में जान ही नहीं पाई उतर प्रदेश के कानपूर में ट्रैक्टर ट्रॉली पलटने से 26 लोगों की मौत हुई थी इस हादसे के मुख्यारों भी राजु को गिर अफ्तार कर लिया गया है लेकिन राजु के चहरे पर कोई शिकर नहीं दिखी जबकि इस हादसे में खुद उसकी माँ और बेटी की मौत हुई है और अपनी के साथ ही बेटा अस्पतार में जिन्दगी की जंग लड़ रहे हैं फिलहाल राजु को पुलीस ने जेल भेज दिया है ये राफ्तारी के बाद ट्रैक्टर ट्रॉली हाद से का रोपी राजु बोला मेरा नाम राजु है चंद्रीका मैया गया वहा पुलीस टीम द्वारा गिरफतार किया गया है उस पर शरापी का ट्रैक्टर चलाने का आरोप था उसने इस बात को कबूल भी कर लिया है और उसने अपने साथियों के नाम भी बता हैं जो कि पहले से ही नामजद है ब्यूरे रिपोर्ट दिल्ली समाचार